हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आप BPSC practice set number 14 देख रहे हो, जो कि आपके eduteria के वॉल्यूम सेकेंड से लिया गया है। इससे पहले आपको सेट नंबर फर्स्ट से लेकर 13 तक eduteria वॉल्यूम 2 करवा दिया गया है और भी काफ़ी सारा प्रैक्टिस सेट आपके लिए अपलोड किया जा चुका है। अगर अभी तक आपने उसे नहीं देखा है तो आप एक बार ज़रूर प्लेलिस्ट में आकर चेक कर लीजिएगा, ठीक है। आइए नंबर फर्स्ट देखते हैं। बताना है कि बिहार में असहयोग आंदोलन के दौरान किसने सदाकत आश्रम की स्थापना की थी? Option number C right answer हो जाएगा, मजहरुल हक के द्वारा किया गया था। नंबर सेकेंड है सितंबर 1928 में, ध्यान रखेंगे सितंबर 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की बैठक में बिहार के किस क्रांतिकारी ने भाग लिया था? तो ऑप्शन नंबर आपका बताइए क्या होगा, बी राइट आंसर हो जाएगा, फणींद्रनाथ घोष के द्वारा भाग लिया गया था Hindustan Republican Socialist Republican Army में सितंबर 1928 में। नमक सत्याग्रह के दौरान चर्चित स्थल नखास पिंड निम्न में से किस राज्य में स्थित था? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बिहार में था, ध्यान रखिएगा। देखिए इस स्थान को आप सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान ना नमक कानून को भंग करने के लिए जो मतलब भंग किया गया था इसी नखास पिंड नामक जगह से, ये ध्यान रखेंगे बिहार के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है बताना है। देखिए बंदी जीवन Sachindranath Sanyal, Indian struggle Subhash Chandra Bose, India divided doctor Rajendra Prasad के द्वारा और annihilation of caste B R Ambedkar. ये यहाँ पे चारों ऑप्शन बिल्कुल मैच किया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ई आपको टिक करना है। नंबर फाइव बताइए, भारत में भारत के जो स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित निम्नलिखित घटना हुई थी, इसके अंत में कौन सी घटना घटित हुई थी? तो देखिए आप सिस्टम वाइज देखते चलिए। सबसे पहले देखिए रॉलेट एक्ट जो है आपका, ये आपका 19 मार्च 1919 को आया था, ठीक है, 19 मार्च 1919 को आया था, ठीक है। रॉलेट सत्याग्रह जो है आपका, ये आपका 6 अप्रैल फिर आपका ये 1919 को आया था, ठीक है। जलियांवाला बाग है 13 अप्रैल 1919 को हुआ था, 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। और कांग्रेस का जो अमृतसर वाला अधिवेशन है ये आपका हुआ था, ऑप्शन नंबर जो ए है, क्वेश्चन जो ऑप्शन ए है ये आपका 2 दिसंबर 1919 को हुआ था, ध्यान रखिएगा 2 दिसंबर 1919 को हुआ था। तो आप ऑप्शन यहाँ पे मैच कर लीजिए, सबसे लास्ट में क्या आया था तो हो जाएगा आपका ये भारत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृत अधिवेशन हुआ था सबसे लास्ट में दो सितंबर, दो दिसंबर फ्रेंड्स, दो दिसंबर ध्यान रखिएगा, 2 दिसंबर 1919, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उस समय कौन थे गवर्नर जनरल, तो वारेन हेस्टिंग्स। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए कि भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने की थी? Option number D right answer, Gopal Krishna Gokhale के द्वारा किया गया था। रंपाओं के विद्रोह का नेतृत्व निम्नलिखित में से किसने किया था? Option number B Sitaram Raju के द्वारा किया गया था। देखिए अठारह सौ उनासी से लेके 1922 ईस्वी के बीच में आंध्र प्रदेश जगह ध्यान रखिएगा, आंध्र प्रदेश में रंपा विद्रोह हुआ था, जिसके कि नेतृत्व किसने किए थे? तो सीताराम राजू के द्वारा किया गया था। नंबर नाइन देखते हैं, सर्वप्रथम किस गवर्नर जनरल ने प्रेस पर सेंसरशिप लागू किया था? Option number C right answer हो जाएगा, लॉर्ड वेलेजली के द्वारा किया गया था। किस वर्ष बंगा बाल गंगाधर तिलक को पत्रकारिता के लिए पहली बार सजा मिली थी? पहली बार सजा, तो ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ बिरासी में। देखिए कोल्हापुर के महाराजा थे, उन्हीं के प्रति अंग्रेजों के जो व्यवहार की निंदा करने के कारण चार महीने का सजा दिया गया था, ठीक है। और ध्यान रखेंगे ये पहले व्यक्ति थे, पहले भारतीय व्यक्ति थे जो पत्रकारिता की वजह से जिनको की सजा मिली थी। साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना किसने किया था? देखिए साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना सन अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में आनंद मोहन बोस, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका सी, और जो आपका ये शिवा शिवनाथ शास्त्री है, इन दोनों के द्वारा किया गया था, तो ऑप्शन ई होगा। नेटिव मैरिज एक्ट के द्वारा लड़कियों एवं लड़कों की जो विवाह की न्यूनतम आयु चौदह वर्ष से अठारह वर्ष निर्धारित निर्धारित की गई थी, यह किस एक्ट के द्वारा पारित हुआ था? तो अठारह सौ बहत्तर के द्वारा हुआ था। यहाँ पे ऑप्शन आपका नहीं है, ध्यान रखिएगा, अठारह सौ बहत्तर एक्ट के द्वारा हुआ था। निम्नलिखित में से किसके माध्यम से राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा प्रथा का विरोध किया था? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, संवाद कौमुदी के द्वारा, ठीक है। देखिए राजा राम मोहन राय ने सन 1821 ईस्वी में बंगाली में संवाद कौमुदी की रचना की थी। इन्होंने सती प्रथा पर काफ़ी कहिए कि विरोध अच्छा अपना विरोध इन्होंने अपना जताया था और इन्हीं के प्रयास से बेलियम ये विलियम जो बेंटिक हैं, इन्होंने सती प्रथा को अठारह सौ उनतीस ईस्वी में, ठीक है, अठारह सौ उनतीस ईस्वी में गैर कानूनी घोषित कर दिए थे। निम्नलिखित में से कांग्रेस के किस अधिवेशन में राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रम एवं मौलिक आधार संबंधी प्रस्ताव पारित किए गए थे? ऑप्शन नंबर डी कराची अधिवेशन 1931 में। निम्न में से कौन सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु थे? ऑप्शन नंबर सी होगा चितरंजन दास। 19वीं शताब्दी में भारत पर अंग्रेजी शासन का परिणाम आर्थिक तौर पर निम्नलिखित में से क्या रहा था? देखिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, भारतीय कृषि का वाणिज्यीकरण हुआ था, ध्यान रखेंगे, option number B right answer है। मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र का प्रस्ताव सबसे पहले किसके द्वारा रखा गया था? ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा, देखिए मुस्लिम लीग के बाद ना इलाहाबाद अधिवेशन हुआ था, उसी में सबसे पहले मोहम्मद इकबाल ने एक पृथक मुस्लिम राज्य की मांग की थी। तो यहाँ पे देखिए आपका ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, मोहम्मद इकबाल आप नाम ध्यान रख लीजिएगा।
नंबर 18 है, अखिल भारतीय राज्य जन कॉन्फ्रेंस यानी कि all India states people's conference का आयोजन कब किया गया था? ऑप्शन नंबर सी वर्ष 1927 में हुआ था। बताना है कि अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में बकरीद के अवसर पर गोवध निषेध निषिद्ध का प्रस्ताव पारित किया गया था? ऑप्शन नंबर सी 1919 में जो ये अमृतसर में अधिवेशन हुआ था, ये बारहवां अधिवेशन था। देखा मुस्लिम लीग का जो बारहवां अधिवेशन हुआ था, यह भी आपको ध्यान रखना है। बारहवां अधिवेशन था 1919 में अमृतसर में, हकीम अजमल खां थे उनकी की अध्यक्षता में यह पारित हुआ था। इसमें ना बकरीद के अवसर पर गोवध निषिद्ध का प्रस्ताव पारित कर दिया गया था। डिस्कवरी ऑफ इंडिया, बताइए किस जवाहरलाल नेहरू ने जो ये लिखा है ये किस जेल में उनके द्वारा लिखा गया था? Option number A Ahmednagar fort jail में लिखा गया था। ठीक है, नंबर 21 देखिए, निम्नलिखित में से किन के द्वारा मराठी पत्रिका बहिष्कृत भारत प्रकाशित की गई थी? Option number B right answer हो जाएगा, बी आर अंबेडकर साहब के द्वारा वर्ष 1927 ईस्वी भी आपको ध्यान रखते चलना है, के द्वारा मराठी पत्रिका था जिसमें कि बहिष्कृत भारत प्रकाशित हुआ था। महात्मा गांधी द्वारा भारत में पहला आमरण अनशन प्रारंभ किया गया था। ऑप्शन नंबर सी सांप्रदायिक निर्णय के विरुद्ध हुआ था। देखिए 20 सितंबर 1932 को 20 सितंबर 1932 को यरवदा जेल में महात्मा गांधी ने सांप्रदायिक निर्णय के विरुद्ध में आमरण अनशन स्टार्ट किया था। ठीक है, निम्नलिखित में से किस विषय पर मतभेद होने के कारण द्वितीय गोलमेज सम्मेलन असफल रहा था? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के विषय पर मतभेद होने के कारण गोलमेज सम्मेलन जो दूसरा वाला था ये सफल नहीं हुआ था। निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से कौन काकोरी कांड, जो काकोरी ट्रेन डकैती कांड हुआ था, इससे संबंधित नहीं थे, बताना है। ऑप्शन नंबर देखिए रोशन सिंह, राम प्रसाद बिस्मिल और जो आपका अशफाक उल्ला खां है, ये तीनों इसमें शामिल थे काकोरी ट्रेन कांड में, बट सुखदेव नहीं थे। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। वर्ष उन्नीस सौ बारह में बारह में कांग्रेस का जो सत्ताईसवां अधिवेशन बांकीपुर पटना में हुआ था, इसकी अध्यक्षता किसने किया था? देखिए इन चारों में से कोई नहीं। इसके अध्यक्ष रंगनाथ, आपको बहुत बार ये बताया जा चुका है, रंगनाथ नाम आप ध्यान रखेंगे, रंगनाथ सिंह माधुलकर के द्वारा ये किया गया था। बताना है कि निम्नलिखित में से किसने उदंतपुरी विहार का निर्माण करवाया था? नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, गोपाल के द्वारा किया गया था। ठीक है, गोपाल ने देखिए सातवीं शताब्दी में करवाया था, ये भी ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम में भारतीय ईसाइयों तथा आंग्ल भारतीयों के प्रतिनिधित्व के लिए पृथक निर्वाचन मंडल बनाए जाने का प्रावधान किया था? तो देखिए ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे ना क्वेश्चन को आंसर आंसर को यहाँ पे देख लीजिए अच्छा अच्छे से। ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी यहाँ पे भारत शासन अधिनियम 1919 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, महमूद गजनवी ने भारत भारत के आक्रमण का मुख्य उद्देश्य क्या रहा था? तो ऑप्शन नंबर सी, उनको बस धन चाहिए था, धन की प्राप्ति की वजह से यहाँ पे आया था। अत्यंत सुरीले अंदाज में कुरान पढ़ने के कारण निम्न में से कौन सा शासक कुरान खां के नाम से प्रसिद्ध हो गया था? Option number D right answer हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। अच्छे से कुरान पढ़ने की वजह से उनको कुरान खां के नाम से सब बुलाने लगे थे। दक्षिण भारत के प्रशासन में पॉलीगार बताइए क्या थे? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा क्षेत्रीय प्रशासक एवं सैन्य नियंत्रक थे पॉलीगार। बताइए कि हुमायूं द्वारा लड़े गए निम्नलिखित प्रमुख युद्धों को कालक्रम के अनुसार बढ़ते क्रम में आपको व्यवस्थित करना है। तो देखिए सबसे पहले आपका देवरा का युद्ध हुआ था जो कि 1532 में हुआ था, फिर चौसा का हो गया था आपका पंद्रह सौ उनचालीस में, कन्नौज हुआ था 1540, और जो सरयू सरहिंद का है ये सबसे लास्ट में 1555 में हुआ था। तो ऑप्शन यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। बताइए जूनागढ़ अभिलेख में निम्न में से किस शासक के संदर्भ में विवरण मिलता है? तो ऑप्शन नंबर देखिए जूनागढ़ अभिलेख में ना रुद्रदामन, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक, इन चारों के बारे में वर्णन दिया हुआ है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपको ई यहाँ पे टिक करना है। बताइए देवी चंद्रगुप्तम किसकी प्रसिद्ध रचना है? ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, विशाख दत्त के द्वारा ये लिखा गया है। नंबर थर्टी फाइव देखते हैं। बताइए निम्नलिखित में से किस स्तूप का संबंध बुद्ध के जीवन की किसी घटना से नहीं रहा है इन चारों में से? देखिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। सांची एक ऐसा है जहां पर बौद्ध स्तूप स्थल है, बट इसका संबंध जो है बुद्ध के जीवन के, महात्मा बुद्ध के जीवन के किसी भी घटना से संबंधित नहीं है। बाद बाकी सारनाथ, कुशीनारा और बोध गया के बारे में आपको जरूर पता होगा। अगर अभी तक आपने इसका बौद्ध धर्म पे कमांड नहीं किया है तो आप आकर एक बार वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से एक या दो सवाल बौद्ध धर्म और जैन धर्म से आएगा ही आएगा। और जितना इजी टॉपिक आपको दिखता है ये उतना ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग वाला है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। हड़प्पा सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थल सूतकांगेडोर किस नदी के किनारे स्थित था? देखिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दास्त नदी के किनारे पर सूतकांगेडोर था। जैसे देखिए आपका जो आपका ये सिंधु है ना, तो ये हो जाएगा चुन्हो चुनहोदरो, ठीक है। जैसे चिनाब चिनाब नदी है तो ये जो चिनाब के तट पर कौन सा मांडा था, ठीक है। प्रवरा जो है इसके तट पर दायमाबाद था, ये ध्यान रखिएगा, ये भी एग्जाम में पूछेगा आपसे। सिंधु घाटी सभ्यता एवं वैदिक सभ्यता के में जो अंतर का आधार है वो नहीं है इन सब में से क्या? तो देखिए समझिएगा यहाँ पे थोड़ा सा, उन्नत जल प्रबंध जैसे सिस्टम है, ये सारे कुछ वहाँ पर तो था ही। ऐसे समझिए कि सिंधु घाटी सभ्यता एक विकसित नगर था, ठीक है।
और वैदिक सभ्यता एक ग्रामीण सभ्यता था। ध्यान रखेंगे, सिंधु घाटी सभ्यता क्या था? विकसित नगरीय, और वैदिक सभ्यता जो था ये ग्रामीण सभ्यता था। सिंधु घाटी के निवासी को लोहे के बारे में जानकारी नहीं थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी देखिए, लोहे के बारे में जानकारी नहीं थी सिंधु घाटी के लोगों को। जबकि उत्तर वैदिक काल में ना वैदिक सभ्यता के निवासियों को लोहे की जानकारी होने लगी थी। फिर देखिए कि सिंधु घाटी जो सभ्यता था इसमें निवासी को मतलब लेखन कला से ये परिचित नहीं थे, ठीक है, और मतलब इनका एक अपना तरह का कहीं एक लिपि होता था। और जैसे हड़प्पा स्थल है, हड़प्पा स्थल से धौला, ये आपका जो धौलावीरा हड़प्पा स्थल जो धौलावीरा है, यहाँ से उन्नत जल प्रबंधन का जो ये प्रमाण है ये भी मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर ई टिक करना होगा। नंबर थर्टी एट है, वर्तमान में उच्चतम न्यायालय में कुल कितने न्यायाधीश हैं? तो देखिए ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे ना सी हो जाएगा, टोटल चौंतीस है, जिसमें कि नॉर्मल तैंतीस न्यायाधीश और एक मुख्य न्यायाधीश हैं, तो इसीलिए चौंतीस यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस निम्नलिखित में से किस स्तर पर होती है? तो ऑप्शन नंबर बी होगा, द्वितीय वाचन में होती है। बताना है कि निम्नलिखित में से संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्य वित्त आयोग का गठन किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दो सौ तैंतालीस के तहत, दो सौ तैंतालीस का जो आई है इसके तहत किया जाता है। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, राज्यसभा के सदस्यों का जो निर्वाचन आयरलैंड है ये गलत है। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन पद्धति ना दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया, साउथ अफ्रीका के संविधान से। बाद बाकी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही मैच किया हुआ है। नंबर फोर्टी टू, वरीयता अनुक्रम में छठे स्थान पर लोकसभा अध्यक्ष के साथ किसको रखा गया है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भारत के मुख्य न्यायाधीश को रखा गया है। संसद के उच्च सदन में निम्नलिखित राज्यों की सीटों के सही अवरोही क्रम को आपको चुनना है। देखिए उत्तर प्रदेश में आप जान लीजिए, यूपी में है आपका थर्टी वन, महाराष्ट्र में हो जाएगा आपका उन्नीस, तमिलनाडु में है अठारह और बिहार में आपका है सोलह। तो ऑप्शन यहाँ पे आपका ए नंबर ही बिल्कुल सही मैच किया हुआ है। राज्यसभा का गठन सर्वप्रथम कब हुआ? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हुआ था, ठीक है। और इसकी जो पहली बैठक है, अगर ये पूछ ले पहली बैठक कब हुई थी, तो तेरह मई उन्नीस सौ बावन जो ऑप्शन नंबर ए है इसको पहली बैठक हुई थी। एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र संबोधित करता है किसको? तो ऑप्शन नंबर ए होगा राष्ट्रपति को। निम्नलिखित में से किसके संविधान के भाग <clears throat> किसने संविधान के भाग तीन में उल्लेखित अनुच्छेद बत्तीस को संविधान की आत्मा कहा? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा प्रा, प्रारूप समिति के अध्यक्ष संघ का यह कर्तव्य है कि बाह्य आक्रमण और आंतरिक अशांति से प्रत्येक राज्य की रक्षा करें। यह संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अनुच्छेद 355 में दिया हुआ है। नंबर 48 बताना है आपको कि भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि ऑप्शन नंबर सी, जनता को सरकारों को चुनने और बदलने का अधिकार प्राप्त है। निम्नलिखित में से कौन से ऐसे भारत के राष्ट्रपति हुए जो पद पर रहते हुए उनको मृत्यु उनकी हो गई थी? तो देखिए डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, और मोहम्मद फ़खरुद्दीन अली अहमद जो हैं आपका इनका उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में मृत्यु हो गया था। ठीक है, ये भारत के राष्ट्रपति के पद पर उस वक्त बैठे हुए थे। ऑप्शन ए ठीक करेंगे आप यहाँ पे। निम्नलिखित में से किसी राज्यपाल नियुक्त तो कर सक कर सकते हैं लेकिन उसे उसके पद से हटा नहीं सकते हैं। तो देखिए राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष, ठीक है, और राज्य निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष, ठीक है, इन दोनों को अध्यक्ष की जो नियुक्ति है ये राज्यपाल के द्वारा किया जाता है, मगर राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य को हटाने की शक्ति राज्यपाल के पास नहीं बल्कि राष्ट्रपति के पास होता है। और राज्य निर्वाचन आयुक्त को राज्यपाल पद से इनको भी नहीं हटा सकते हैं, उसे कौन हटाते हैं? तो उच्च न्यायालय की न्यायाधीश के ही तरह मतलब कहिए कि उनके पद पर से हटाया जा सकता है। किसी भी वित्त विधेयक को विधान परिषद अधिकतम कितने दिनों तक रोक सकता है? वित्त विधेयक को रोकने का बात किया विधान परिषद के द्वारा, तो ऑप्शन नंबर देखिए क्या होना चाहिए, बस चौदह दिन तक होगा, और चौदह दिन यहाँ पे आपका ऑप्शन नहीं है। भारत में एकल संक्रमणीय मत प्रणाली का प्रयोग किया जाता है किसमें? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका देखिए राज्यसभा और विधानसभा के चुनाव में, ठीक है, राज्यसभा और आपका हो जाएगा विधानसभा के चुनाव में एकल संक्रमणीय मत का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ई होगा यहाँ पे राइट आंसर। निम्न में से तरंगदैर्घ्य का एसआई मात्रक कौन सा होगा? तो ऑप्शन नंबर सी होता है मीटर। यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए बढ़ जाएगा। देखिए बताना है कि ऑप्शन नंबर 55 है, गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक एक नियतांक है जिसका कि मान होता है, क्या मान होता है? देखिए ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा right answer, six point six seven into ten to the power minus eleven N M square by K G square. Option number C आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी घटना प्रकाश के अपवर्तन का उदाहरण नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए होगा हीरे का चमकना। हीरे का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण होता है। अति सूक्ष्म वस्तुओं को देखने के लिए प्रयोग किए जाने प्रयोग में लाए जाने वाला जो प्रकाशीय उपकरण है वो कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा माइक्रोस्कोप है। किसी वस्तु का द्रव्यमान निम्न में से किसकी माप है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जड़त्व का।
निम्न में से विद्युत शक्ति की इकाई कौन सी है? ऑप्शन नंबर सी वाट हो जाएगा। प्याजों के छिलके उतारते उतारते वक्त आंसू आने का कारण क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सल्फेनिक एसिड की वजह से क्या होता है। देखिए प्याज काटने के दौरान सिंथेज नामक एक एंजाइम है जो कि प्याज में उपस्थित एमिनो एसिड को सल्फेनिक एसिड में बदल देता है और इसी वजह से कहिए कि आँख से पानी आने लगता है। सरल लोलक की कालावधि निम्न में से किस पर निर्भर करती है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा लंबाई पर। बताना है कि सभी चुंबकीय पदार्थ अपने चुंबकीय गुण खो देते हैं जब जब ऑप्शन नंबर बी, जब जल का जो जलवाष्प में परिवर्तन हो जाता है ना, यानी कि पानी में डुबाए डुबोए जाते हैं, इस तरह से कहिए कि ये मतलब अपना चुंबकीय गुण खो देते हैं। नंबर 63 बताना है, निम्न में से कौन रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है? तो ऑप्शन नंबर बी, देखिए ऑप्शन नंबर बी जल का जलवाष्प में परिवर्तन होना होगा। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ना ऑप्शन नंबर 62 थोड़ा सा कंफ्यूजन था, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। यहाँ पे क्या पूछा था, सभी चुंबकीय पदार्थ अपने चुंबकीय गुण कब खोते हैं ना, तो ऑप्शन नंबर सी ना होगा यहाँ पे। जब उसे आप गर्म कर देंगे ना तो क्या होता है, अपना वो चुंबकीय गुण को खो देता है, बट उन्हें गर्म करने पर ये फिर से मतलब कहिए कि अपने चुंबकीय गुण जो है खोने लगता है। कब? जब उसे गर्म किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी होगा। आपको बी बताया गया, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। देखिए नंबर 63 आपको बता दिया गया। नंबर 64 देखते हैं, विटामिन विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइबोफ्लेविन है। ध्यान देंगे विटामिन बी टू का नाम राइबोफ्लेविन होता है। विटामिन सी एस्कॉर्बिक अम्ल हो जाएगा, विटामिन ए रेटिनॉल और विटामिन बी वन को आप थायमिन के नाम से जानते हैं। सामान्यतः स्त्रियों की आवाज़ का तारत्व होता है कैसा? तो ऑप्शन नंबर ए पुरुषों की तुलना में अधिक होता है। निम्नलिखित में से कौन सा है जो सत्य फल के अंतर्गत आते हैं? फ्रेंड्स इसका भी जवाब आपको बताना है। अगर आपका तैयारी अच्छे से हो गया है तो बताइए इनमें से कौन सा सत्य और असत्य फल हो जाएगा। नंबर 67 में देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी मानव पाचन तंत्र का मा, मानव पाचन तंत्र की पाचक एंजाइम नहीं है? तो ऑप्शन नंबर जो आपका बी है ना, गैस्ट्रिन, ये पाचन तंत्र की पाचक एंजाइम नहीं है। बाद बाकी ट्रिप्सिन, टाइलिन और पेप्सिन होता है। नंबर 68, अधिकांश प्राणियों के जीवित पदार्थ का लगभग 80 परसेंट पदार्थ क्या होता है? ऑप्शन नंबर बी प्रोटीन होता है। बताना है कि डीएनए की द्विकुंडलिनी संरचना किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा राइट आंसर, वाटसन और क्रिक के द्वारा किया गया था। किस मिश्र धातु में जस्ता नहीं पाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कांसा में जस्ता नहीं होता है।
निम्नलिखित में से किस समूह में सभी विषाणु जनित बीमारी है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा रेबीज, हर्पीज और ट्रिकोमा, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनहरे चावल में बीटा कैरोटीन जीन कहाँ से आता है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा डैफोडील से आता है। बताना है कि पौधे की लंबाई में वृद्धि के लिए निम्न में से कौन सा आवश्यक तत्व है? देखिए यहाँ पे सभी हो जाएगा, कैल्शियम, फास्फोरस, नाइट्रोजन, पोटेशियम, ये सारे पौधे की लंबाई की वृद्धि के लिए कहीं के जिम्मेदार होते हैं। निम्न में से किसका सेवन हृदय रोगियों को अधिक मात्रा में नहीं करनी चाहिए? तो ऑप्शन नंबर ए वसा का। वनस्पति उद्यान तथा प्राणी उद्यान निम्न में से किसके उदाहरण है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा एक्स सी टू संरक्षण के। आग बुझाने वाले संयंत्र में कार्बन डाइऑक्साइड किस अभिक्रिया से पैदा होती है? Option number A sodium bicarbonate तथा तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से। एस्पिरिन के संबंध में क्या सही नहीं है बताना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आग बुझाने वाली, हाँ ये तो आपका सही है। नंबर 77 एस्पिरिन के संबंध में क्या सही नहीं है, बिल्कुल इसका क्या राइट आंसर होगा। देखिए ऑप्शन नंबर जो बी दिया हुआ है ना, इसे पेट्रोलियम से बनाया जाता है तो ये गलत हो जाएगा। देखिए एस्पिरिन पेड़ के जो पेड़ से प्राप्त किया जाता है, पेड़ के लैक्टेज से प्राप्त किया, किया जाता है, ठीक है, और यह एक एंटीपायरेटिक है और इसे एसिटिल सैलिसिलिक एसिड भी कहा जाता है, यह सही है। बट यहाँ पे दिया ना ये पेट्रोलियम से बनाया जाता है तो ये आपका गलत हो जाएगा, ध्यान रख लीजिएगा इसको, ठीक है। नंबर 78 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है बताना है। ऑप्शन नंबर जो ए दिया हुआ है ना यही गलत है, विटामिन ए वर्णांधता है, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे वर्णांधता नहीं होती है, वर्णांधता जो है ना ये वर्णांधता ये एक अनुवांशिक रोग होता है, ठीक है। और जो विटामिन ए आपका दिया हुआ है, विटामिन ए की कमी से रतौंधी कहिए होता है, ठीक है। तो बाद बाकी बी विटामिन के से रक्त का थक्का बनना, थायमिन, बेरी बेरी और स्कर्बिक अम्ल से ये स्कॉर्बिक अम्ल एसिड ये आपका सही मैच किया हुआ है। निम्न में से कौन प्रोटोजोआ जनित रोग है? ऑप्शन नंबर देखिए काला जड़ और आपका जो मलेरिया है सी और डी, ये दोनों क्या है? प्रोटोआ प्रोटोजोआ जनित रोग है, तो ऑप्शन नंबर ई राइट होगा। यहाँ पे बताना है कौन सी कोशिका घटक कोशिकाओं में दाखिल होने वाले जीवाणुओं को नष्ट कर देता है, तो option number A right answer हो जाएगा, लाइसोसोम हो जाएगा। बताइए पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सौर विकिरण होता है। बताना है कि यहाँ पे सूची एक को सूची दूसरे के साथ मिलाना है।
देखिए यूरिया हो जाएगा आपका उर्वरक, पेनिसिलिन हो जाएगा आपका प्रतिजैविक, फिर आपका मेलाथियन जो है थियान, ये फंगस नाशी होता है और कॉपर सल्फेट कीटनाशक होता, कीटनाशी होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आप मैच करेंगे तो ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। अब्दुल रज्जाक गुरनाह को वर्ष 2021 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया, उनका संबंध बताना है कि वो किस देश के हैं, तो ऑप्शन नंबर सी होगा तंजानिया के हैं वे। निम्नलिखित में से किसे देश के सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिले के रूप में सम्मानित किया गया है? Option number A right answer हो जाएगा बालासोर को किया गया है। ठीक है, ध्यान रखेंगे पहली बार ऐसा हुआ है कि ओडिशा के किसी जिले को यह पुरस्कार दिया गया है। नंबर 85, भारत का पहला वर्टिकल टावर फॉरेस्ट जो कि नाम है माना फॉरेस्ट फॉरेस्टा, ये बताना है कि कहाँ पर बनाया जा रहा है, तो option number A right answer Dehradun में। हाल ही में चर्चा में रहे भाविना पटेल का संबंध किस खेल से है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पैरा टेबल टेनिस से है। एससीओ सदस्य देश द्वारा पापी एंटी टेरर एंटी टेरर 2021 युद्धाभ्यास युद्धाभ्यास का आयोजन किस देश में किया गया, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पाकिस्तान में। Dada Saheb Phalke international film festival awards 2021 में बताना है कि सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जो है वो किसको दिया गया, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा तान्हाजी द अनसंग वॉरियर। किस देश के भूवैज्ञानिकों ने पृथ्वी पर 1.6 बिलियन वर्ष पुराने पानी की खोज की है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर कनाडा के। नेक्स्ट क्वेश्चन बताना है कि निम्नलिखित में से किस संस्था ने एम एस एम ई के लिए H S H W A S और ए आर ओ जी यानी आरोग्य जन ऋण योजना जो है इसकी शुरुआत की है, तो देखिए ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, सिडबी के द्वारा ये किया गया है। ठीक है, गलवान घाटी में शहीद कर्नल बिकुमुल्ला संतोष बाबू को बिकुमल्ला संतोष बाबू को किस राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा गया, तो ऑप्शन नंबर ए उन्हें महावीर चक्र दिया गया है। ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन BPSC में आने का 99% चांस है। लद्दाख को जैविक कृषि संपन्न बनाने के लिए लद्दाख ने किस राज्य से समझौता किया, तो option number D right answer हो जाएगा सिक्किम के साथ समझौता किया गया है लद्दाख के द्वारा। एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान के तहत बिहार को किस राज्य से जोड़ा गया है? मिजोरम और त्रिपुरा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए और बी राइट आंसर। भारत सरकार ने प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष टैक्स से जुड़े मामले के लिए गठित समिति की अध्यक्ष किसे बनाया है? तो ऑप्शन नंबर ए आशीष सिराधोंकर को बनाया गया है। पंद्रहवें वित्त आयोग ने 2020 से 23 की अवधि के लिए बिहार के लिए राजकोषीय घाटे के लक्ष्य को S G S D P के कितने प्रतिशत करने की सिफारिश की है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 3.5%। बताइए कि Energia rocket and space corporation द्वारा हाल ही में विकसित भारी वाहन वाहक रॉकेट अंगारा, जिसका नाम जिसका के नाम ए फाइव, किस देश के द्वारा ये लॉन्च किया गया है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, रशिया के द्वारा किया गया है। अभी हाल ही में ईडा तूफान ने किस देश में देश में तबाही मचाई है? तो ऑप्शन नंबर सी यूएसए में आया था। भारत सरकार ने सार्वजनिक उद्यम विभाग को भारी उद्योग मंत्रालय से हटाकर किस मंत्रालय के अंतर्गत रख दिया है? तो ऑप्शन नंबर सी होगा, वित्त मंत्रालय के अंतर्गत। रक्षा मंत्रालय ने अपने सैनिकों को पेंशन पहुंचाने हेतु किस पोर्टल का शुभारंभ किया? तो option number D Sparsh portal को लॉन्च किया गया रक्षा मंत्रालय के द्वारा। राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली के लिए कितनी आयु सीमा तक के व्यक्ति पात्र होंगे? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सत्तर वर्ष तक के लोग के लिए हुआ हुआ है। टोक्यो पैरालंपिक 2021 के ओलंपिक सेरेमनी में भारतीय ध्वजवाहक कौन रहे? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, टेकचंद थे। नंबर 102 है, भारत की मदद से किस देश में निर्मित मंगदेछू जल विद्युत परियोजना को लंदन स्थित स्थित इंस्टीट्यूशन ऑफ सिविल इंजीनियरिंग द्वारा ब्रुनेल मेडल से सम्मानित किया गया है? तो option number A right answer हो जाएगा, भूटान को। भारत आसियान देशों के लिए किस देश में मेगा इसरो ग्राउंड स्टेशन का निर्माण किया जा रहा है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, वियतनाम से में। सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी क्षेत्र में सहयोग हेतु भारत सरकार ने किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो ऑप्शन नंबर ए भारत और जापान के बीच में हुआ है। भारत के उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के चार साल के कार्यकाल का वर्णन किस खिताब में किताब में किया गया है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा right answer, reflecting, recollecting and reconnecting, option A right answer है यहाँ पे। इसरो और ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा जो है ग्रामीण विकास हेतु डाटा तैयार करने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया? ऑप्शन नंबर ए युक्त धारा पोर्टल लाया गया है। नंबर 107 देखते हैं, लाई हरोबा महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? ऑप्शन नंबर बी मणिपुर में हो जाएगा राइट आंसर। विश्व प्रतिभा रैंकिंग रिपोर्ट 2021 में भारत छप्पनवें स्थान पर है। निम्नलिखित में से कौन शीर्ष पांच राज्यों पांच राज्य हैं ये बताना है। देखिए सबसे प, सबसे पहले पांच राज्य नहीं, पांच मतलब देश ना, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सबसे पहले आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए देख लीजिए, स्विट्जरलैंड, फिर स्वीडन, फिर लग्जमबर्ग, नॉर्वे और डेनमार्क है टॉप फाइव में विश्व प्रतिभा रैंकिंग रिपोर्ट 2021 में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और भारत छप्पनवें नंबर पर रहा है। भारत की पहली हरित ऊर्जा अभिसरण परियोजना किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो ऑप्शन नंबर सी गोवा में। फिडे शतरंज विश्व कप 2021 के विजेता बताइए कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, जैन क्रिजिस्तोक नाम, आप क्रिजिस्तोफ नाम ध्यान रखिएगा। फिडे शतरंज विश्व कप 2021 के विजेता है ये। तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2024 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर, पेरिस यानी फ्रांस में। महात्मा गांधी की एक सौ बावनवीं जयंती पर 2 अक्टूबर 2021 को खादी से बना दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय ध्वज कहाँ फहराया गया? जगह बताना है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कहाँ पर? तो लद्दाख में फहराया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है 113 में निम्न में से कौन यहाँ पे सुमेलित नहीं है? तो देखिए ऑप्शन नंबर बी जो है चौथी पंचवर्षीय योजना हरित क्रांति की शुरुआत और पांचवी पंचवर्षीय योजना भूमिगत नाभिकीय परीक्षण जो है ये आपका ऐसे समझिए हरित क्रांति की शुरुआत जो है ना आपका हरित क्रांति की शुरुआत योजना उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उनहत्तर के बीच में हुआ था। ठीक है, और यानी कि उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुआ था, छियासठ उनहत्तर वाले पंचवर्षीय योजना में, मगर छियासठ से सड़सठ दो, दो साल के बीच में हुआ था। और जो आपका ये भूमिगत नाभिकीय परीक्षण है ना ये चौथी पंचवर्षीय योजना में हुआ था। ठीक है, ध्यान रखेंगे कब, तो चौथी पंचवर्षीय योजना में हुआ था। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे ना ई नंबर राइट हो जाएगा। बताना है कि मानव विकास सूचकांक के साथ प्रकाशित होने वाले लैंगिक समानता सूचकांक के आयामों में निम्न में से कौन शामिल नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, प्रति व्यक्ति आय शामिल नहीं है। 115 बताना है कि भारत में थोक मूल्य सूचकांक का वर्तमान आधार वर्ष आपको बताइए कि क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर देखिए आधार वर्ष तो यहाँ पे दो हज़ार ग्यारह बारह रखा गया है। ठीक है, बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सतत विकास का आधार है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर, पर्यावरणीय दृष्टिकोण। बताना है कि निम्न में से कौन सी संभावनाएं खाद्य प्रसंस्करण उद्योग के विस्तार में सहायक है? तो देखिए सबसे पहले आप ऐसा देख लीजिए कि कृषि उपज की अधिकता, शहरीकरण का विस्तार, एकल परिवार एवं महिला श्रमिकों में वृद्धि और खाद्य उत्पादों पर अधिक व्यय, ये चारों हो जाएंगे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पे जो दिया हुआ सभी संभावनाएं खाद्य प्रसंस्करण उद्योग के विस्तार में सहायक होगा। व्यापार सुगमता सूचकांक रिपोर्ट निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा ए राइट आंसर, विश्व बैंक के द्वारा। राष्ट्रीय मत्स्य विकास बोर्ड कहाँ स्थापित है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हैदराबाद में। बताइए कि निम्नलिखित में से किसकी स्थापना के कालक्रम के अनुसार आरोही क्रम में यहाँ पे मतलब आपको सजाना है, तो ऑप्शन बताइए क्या आप चुनना चाहेंगे। देखिए ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, फिर हो जाएगा जीआईसी, फिर हो जाएगा सिडबी और लास्ट में नाबार्ड। ठीक है, जैसे में देखिए इंपीरियल जो बैंक है ना ये आपका 1921 में, जीआईसी जो आपका है ये आपका हो जाएगा उन्नीस सौ उन्नीस सौ बहत्तर में, फिर आप ले लीजिए सिडबी, तो सिडबी का 1990 में हुआ था और नाबार्ड आपका उन्नीस सौ बिरासी में हुआ था। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है।
नंबर 121 बताना है, वर्ष 2017 में रेल बजट को आम बजट में किस समिति के सिफारिश पर मिला दिया गया? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, विवेक देवराय समिति के आधार मतलब उसके सिफारिश पर मिला दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था में मांग घटने से मुद्रास्फीति की दर के घटने एवं बेरोजगारी दर के बढ़ने की स्थिति क्या कहलाती है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा, सुस्ती या स्लो डाउन कहलाता है। निम्न में से कौन सा कथन है जो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के बारे में सही नहीं है बताना है। आप चाहें तो वीडियो को आराम से रोक कर पढ़िएगा। देखिए ऑप्शन नंबर जो आपका डी है ना, ये आपका गलत हो जाएगा। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, प्रति इस बीमा परियोजना बीमा योजना की जो प्रीमियम प्रीमियम है ये बारह रुपये प्रति माह है ना, तो ऐसा नहीं है बारह रुपये प्रति यहाँ पे वर्ष हो जाएगा, ठीक है। बाद बाकी आपका ऑप्शन सभी सही है, एबीसी। केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2022-23 में राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत अनुमानित है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 6.4% अनुमानित है। वित्तीय वर्ष 2022-23 में बिहार राज्य को केंद्र सरकार से केंद्रीय करों में हिस्से के रूप में कितनी राशि प्राप्त होने का अनुमान है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, इक्यानवे हज़ार एक सौ अस्सी दशमलव छः जीरो करोड़ रुपए। वर्ष 2020-21 में वर्तमान कीमतों पर निम्न में से किस राज्य का निवल राज्य घरेलू उत्पाद सबसे अधिक रहा? Option number D right answer हो जाएगा तमिलनाडु का। पटना मेट्रो रेल परियोजना की कुल लंबाई बताइए कि कितनी है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इकतीस दशमलव दो नौ किलोमीटर है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट के 2021 के अनुसार देश में कार्बन स्टॉक में वार्षिक वृद्धि बताना है कि कितना है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा उनचालीस दशमलव सात मिलियन टन। बताइए भारत वन स्थिति रिपोर्ट के 2021 के अनुसार सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला बाघ संरक्षित क्षेत्र कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पक्के बाघ बाघ संरक्षित क्षेत्र। यह जो है ना आपका अरुणाचल प्रदेश में है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। बिहार के निम्न में से किस जिले में वनावरण का प्रतिशत सबसे कम है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सबसे कम। इन चारों ऑप्शन में से ना आपका शेखपुरा हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में बिहार में वनावरण का सबसे कम प्रतिशत अगर पूछे तो शेखपुरा जिले में है, ध्यान रखिएगा। चारों ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर सी राइट है। सोलास एक शीतोष्ण कटिबंधीय वन है जो पश्चिमी घाट के निम्न में से किस क्षेत्र से संबंधित है? तो देखिए पश्चिमी घाट का आपका जो अन्नामलाई हो जाएगा, फिर आपका नीलगिरी है, पलानी की पहाड़ी है, इन मतलब तीनों जगह से कहिए कि ये सोलास जो है एक शीतोष्ण कटिबंधीय वन है जो कि पश्चिमी घाट के इन तीनों क्षेत्र में ये मतलब फैला हुआ है, संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन 132 बताना है, निम्न में से कौन सा विकल्प प्रवाल निरंज विरंजक के कार के कारक को कारण को निर्दिष्ट नहीं करता है? तो ऑप्शन नंबर देखिए, महासागरीय अम्लीकरण, अत्यधिक मत्स्यन, गैर संवहनीय पर्यटन और खराब तटीय प्रबंधन, ये चारों जो है प्रवाल विरंजक के कारण को निर्दिष्ट मतलब करता है, ठीक है। अभ्रक उत्पादन में भारत का कौन सा राज्य है जो अग्रणी है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आंध्र प्रदेश। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सिक्स किस नदी से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बराक नदी से संबंधित है, ठीक है। बताना है कि वायुमंडल के स्तरों एवं उनके अभिलक्षणों के सुमेलित जोड़ों में से कौन सा यहाँ पे सही नहीं है। देखिए ऑप्शन नंबर दो डी दिया हुआ है ना, मध्य मंडल ध्रुव ज्योति, ये आपका नहीं होगा, क्योंकि देखिए अगर आपसे पूछता है ना कि जैसे ऐसे समझिए कि क्षोभ मंडल है, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल एवं ये बहिर्मंडल, ये सारे ये, ये मतलब ये बहिर्मंडल है, ठीक है। जैसे देखिए वायुमंडल परत तापीय विशेषता के आधार पर नीचे से ऊपर के क्रम में है, तो ऊपर नीचे से ऊपर के क्रम में कौन सा है? तो क्षोभ मंडल, समताप मंडल, ठीक है, फिर हो जाएगा आपका मध्य मंडल, फिर है आपका आयन मंडल, ये फिर हो जाएगा आपका बहिर्मंडल, ठीक है। क्षोभ मंडल में मौसमी घटनाएं होती है, आपको पता होगा। समताप मंडल जो है ये ओजोन परत पर 15 से 35 किलोमीटर की मतलब कहिए कि ऊंचाई पर है। आयन मंडल जो है इसमें क्या होगा कि रेडियो की जो तरंग वगैरह होता है, परावर्तित रेडियो तरंगे होता है, ठीक है। और मध्य मंडल आपका जो ध्रुव ज्योति दिया हुआ है ये आपका बस यहाँ पे गलत दिया हुआ है। नंबर 136 देखते हैं। 136 में क्वेश्चन है, भ्रंश घाटी से प्रभावित होने वाली नदी कौन सी है? तो देखिए भ्रंश घाटी से प्रभावित होने वाली 136 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी राइन नदी नदी है। निम्नलिखित में से कौन से स्थल रुद्ध यानी कि लैंड लॉक देश है? तो देखिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बोत्सवाना है लैंड लॉक देश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 138, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल बिहार में है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बूढ़ी गंडक का, कहाँ पे? बिहार में ही है, बिहार के जो पश्चिमी चंपारण जिले में सोमेश्वर श्रेणी है, यहीं के पहाड़ यहाँ से ये निकलती है। सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाले जिलों का सही क्रम इनमें से क्या होगा 139 का? तो देखिए ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पहले पटना में ध्यान रखिएगा 25.14 लाख, भागलपुर में आपका 6.03 लाख, गया में आपका हो जाएगा 5.81 लाख और मुजफ्फरपुर में हो जाएगा, और आपका कौन सा बेगूसराय है ना, गया के बाद बेगूसराय, बेगूसराय में आपका हो जाएगा पाँच दशमलव छः नौ लाख, ठीक है। और एक जान लीजिए मुजफ्फरपुर, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, जैसे ऑप्शन नंबर यहाँ डी के लास्ट में आप देख पा रहे हो मुजफ्फरपुर चार दशमलव सात तीन लाख हो जाएगा मुजफ्फरपुर का। नंबर वन हंड्रेड फोर्टी बताना है आपको, निम्न में से कौन गांधी सर्किट में सम्मिलित नहीं है। देखिए ऑप्शन नंबर जो आपका डी है ना, कुशेश्वर स्थान, ये गांधी सर्किट में ना होकर के ये शिव सर्किट में इसको रखा गया है, ठीक है। बाद बाकी मोतिहारी, सदाकत आश्रम और भीतरी भीतिहरवा जो आश्रम है, ये सारे गांधी सर्किट में ही आते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ से नंबर 141 से आपका मैथ्स का क्वेश्चन है, अगर आपको इसे सॉल्व करना हो तो आप इस नंबर पर मैसेज करके पीडीएफ ले सकते हैं, या फिर नीचे टेलीग्राम का लिंक दे दिया जा रहा है, आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा और वहाँ से आप पीडीएफ को लेकर आप मैथ्स का क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिएगा। आप अभी आपने सेट नंबर 14 देखा जो कि आपके eduteria के वॉल्यूम सेकेंड से लिया गया था। आशा करता हूँ आज का क्लास भी आपको अच्छा लगा होगा। क्लास अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। काफ़ी सारा प्रैक्टिस सेट bpsc के लिए अपलोड किया जा चुका है, आप ज़रूर एक बार देख लीजिएगा। और अगर bpsc का फॉर्म आपने फिल कर दिया है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप ज़रूर कर दीजिएगा। और bpsc का प्रैक्टिस सेट भी एबीसी ACADEMY पर अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है, तो आप प्रैक्टिस सेट भी लगाना स्टार्ट कर सकते हैं। ऐसे ही फ्रेंड्स बने रहिएगा एबीसी ACADEMY के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक्स।